हलो दोस्तों मेरा नाम अर्जूंड आठोड और फिसल स्वागत आपका एक और नए वीडियो में तो भाई फाइनली हीरो कमपनी ने एक स्ट्रीम 200S का न्यू मोडल लॉंच कर दिया है इस वीडियो में आपको बताँगा और ये भी बताने वाला हूं क्या आपके लिए ये वेली फॉर्मनी बाइक है या फिन नहीं तो पूरा वीडियो एन तक जरूर देखें और चल पर फिर्स टाइम तो सब्सक्राइब करके बेल आकन दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको एस तही वीडियो देखने को मिलते रहें और पावर फिकर स्किन पर भी आप देख सकते इसमें 5% पावर इंक्रीज हूई है और अपरोक 7% इसमें टोर्क इंक्रीज हो चुका है mileage की बात करें तो 30 से लेके 35 के around आपको इसमें mileage मिल जाता है और 130 से लेके 140 के around इसकी top speed आपको देखने को मिल जाती है दूसरा update हुआ है इसमें ग्राफिक्स का इसमें एक yellow color है दूसरा mate black है और तीसरा जो है उन्होंने अलक्सा नाम दिया demon black कुछ करें लेकिन तीनों ही color option काफी शानदार है और जो yellow color है वो personally मुझे देखने में थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है Looking wise ये जो color है थोड़ा सा ज़्यादा sporty लग रहा है बाकि आपको तीनों से कौन सा color ज़्यादा अच्छा लग रहा है comment करके जुरूर बताना पुली LED मिलती है लेकिन यह जो light है पहले से change कर दी गई है तो यहां पर यह भी एक अपडेट इस बैक में किया गया है थोड़ा सा जो इसका design है वो थोड़ा अलग है 1,41,000 एक शोर मडेल इसकी प्राइज रखी गई है और बात करें कि क्या ये बाइक वेल्यू फोर मनी है या फिर नहीं तो देखें वार ये जो बाइक है फुली फेरिंग बाइक है और इसकी जो प्राइज है वो काफी reasonable है काफी कम budget में आपको काफी अच्छी बाइक देखने को मिल जाती है इसके अलावा इस बाइक में आपको kick start और self start दोनों ही option देखने को मिल जाते है जो कि sport category में किसी और बाइक में आपको देखने को नहीं मिलते है तो ये भी काफी बड़ा plus point है भाईया हीरो की extreme 200s का पाइना तक काफी long time तक चलता है जो maintenance है वो भी काफी कम रहता है तो इस हिसाब से जो बाइक है मेरे साब से तो एक value for money बाइक है बागी इस बाइक में एक दो छोटी मूटी कमी है जैसे कि पहली जो कमी लगती है मुझे वो यह कि यार इसमें dual channel ABS अब भी नहीं दिया गया है जो कि इनको दे दना चीए था इसके लावा यहाँ पर जो बाइक है इसमें जो suspension है वो भी आपको अभी भी telescopic suspension ही देखने को मिलता है मेरे साब से इसमें भी यार USB suspension दे देना चीए था जैसा कि एक stream के नए model में दे दिया गया है बस यही एक दो छोटी मुटी कमी मुझे इस बैक में लगती है बाकी तो जो बाइक आर काफी अच्छी है चलने में भी अच्छी है ब्रेकिंग भी सही है मेरे साब से तो ठीक भाइक है बाकी आप भी कमेंट करके बताओ यार कि आपको यह बाइक कैसी लगती है अच्छी लगती है अफी नहीं लगती कमेंट करके जुरू बताना और आपके साब से इसको पर्चेस करना चीए अफी नहीं जुरूर बताना तो बस यही सब कुछ था आज के इस वीडियो में वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जुरूर करना चैनल पे न्यूँ तो सस्क्राइब करके भे लाइकन दबा देना ताकि आगे भी आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलते रहें इस्टा पे फोलो नहीं किया तो इस्टा पे फोलो का लेना यार ताकि लेटस्ट अपडेट आपको इस्टा पे मिलते रहें मिलते आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद बंदे मातराम